तो इस question में हमें दिया गया है कि एक glass fiber है जिसका refractive index 1.6 है और जो outer covering of pipe है वो एक refractive index 1.44 का बना हुआ है तो हमें बोला गया है कि what is the axis of pipe for which total internal reflection inside the pipe take place as shown और हमें यह पुछा गया है कि अगर कोई outer covering नहीं होगा तो हमारा answer क्या होगा तो इस question में हमें दिया गया है कि refractive index जो है अंदर वाले का 1.68 है और बाहर वाले का 1.4 है यहां पे अगर हम total internal reflection का formula लगा है यह हो जाएगा 1.68 sin c is equal to 1.44 sin 90 तो यहां से c की value आ गई 59 डिगरी ठीक है तो अगर c की value 59 डिगरी है तो r की value आ जाएगी हमारी 31 डिगरी अब यहां पर हम sin i और sin r का combination लगाएंगे यानि की sin i by sin r is equal to 1.68 तो यहां से i की value आ गई 60 डिगरी यानि की कोई भी raise 0 से लेका 60 तक के range में जो raise होंगी वो हमारी total internal reflection सफर करेंगी total internal reflection for i less than 60 डिगरी ठीक है अब अगर हमें पूछा गया कि अगर कोई covering नहीं है बाहर तो हम एक बार i को ले लेते हैं आई को हम 90 डिगर लेने तो r की value 36.5 डिगरी के आसपास आएगी और इस r के लिए जो c आ जाएगा वो आ जाएगा हमारा 53 डिगरी तो और हमें अल्रेडी पता है जब i के value 90 लिए थे तो r 36.5 डिगरी यानि कि जो critical angle है वो हमारा 36.5 डिगरी है यानि कि उससे अल्रेडी ज्यादा है यह angle तो हमेशा जो c है वो greater than critical angle ही होगा sorry जो हमारा जितना जितना भी इस ही आएगा हमेशा greater than 36.5 ही आएगा तो यह कुछ इस तरह हो जाएगा यह हो जाएगा 36.5 डिगरी और जब भी 36.5 डिगरी के उपर होगा तो total internal reflection होगा यह हमारा answer है total internal reflection हुआ है